नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आ रही है nepal के prime minister KP Oli. He has lost the vote of confidence. और आपको पता होगा वोट ऑफ कॉन्फिडेंस एक जरिया होता है जिसके माध्यम से जो प्रेजेंट में गवर्नमेंट है उसको शो करना होता है कि जो लेजिस्लेचर है, जो parliament है, उसका कॉन्फिडेंस अभी भी उसके ऊपर बना हुआ है। इसका सिंपल अर्थ यह हुआ कि सरकार के पास बहुमत होना चाहिए, 50% से ज्यादा लोग उसको सपोर्ट करने चाहिए, तभी वो कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन अब क्योंकि उनका बहुमत नहीं रहा है वहां की संसद के अंदर, so he will no longer remain the prime minister of Nepal. यहां पर आप देख भी सकते हो the Himalayan का आर्टिकल है, PM Oli loses confidence vote. तो चलिए इसके बारे में डिटेल से जानते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या, कारण क्या है यहां पर, क्योंकि ये जो गवर्नमेंट चल रही थी ये कोएलिशन की गवर्नमेंट है, किसके द्वारा चलाया जा रहा था, हर एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल, अगले साल जब भी, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर हर एक चीज एक जगह आपको उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या है। KP Oli has lost the trial of strength, मतलब parliament के अंदर वहां की जो संसद है उसमें उनको यहां पर सिद्ध करना था कि 50% से ज्यादा जो लेजिस्लेचर हैं वो उनके सपोर्ट में हैं। लेकिन यहां पर अब आप देखिए जो पूरी हाउस की स्ट्रेंथ है इस समय वो है आपका 271। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि वहां का जो लोअर हाउस है उसमें 275 टोटल मेंबर्स होने चाहिए, लेकिन 4 मेंबर्स सस्पेंडेड हैं, तो इसका मतलब टोटल स्ट्रेंथ हो गया 271 का। तो 271 में से यहां पर 15 मेंबर्स में तो एब्सटेन कर दिया था। इसके पहले भी अगर आप देखोगे 271 में से सिर्फ 232 मेंबर्स प्रेजेंट थे, सिर्फ 232 मेंबर्स प्रेजेंट थे हाउस के अंदर, और उसमें भी 15 मेंबर्स ने एब्सटेन कर दिया था। इसके अलावा बाकी का जो वोट बचा उसमें 93 लोग सपोर्ट में थे और बाकी के 124 जो लेजिस्लेचर हैं उन्होंने अगेंस्ट में वोट किया, मतलब कि वो केपी ओली के सपोर्ट में नहीं थे, जिसकी वजह से वो अपना कॉन्फिडेंस लूज कर चुके हैं parliament के अंदर। लेकिन यहां पर थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में बताना चाहता हूं कि जो प्रेजेंट में parliament है वो कैसे है, मतलब कि nepal के अंदर क्या सिस्टम है। I am sure कई लोग इसको जानना चाहते होंगे। देखिए nepal के अंदर अक्सर आपने सुना होगा कई बार कॉन्स्टिट्यूशन बना है फिर उसको रिन्यू किया गया है, जैसे कि 2007 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसको हटाकर वापस से 2015 में कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। तो अभी प्रेजेंट में जो वहां के सिस्टम है, पॉलिटिकल सिस्टम है, वो 2015 के कॉन्स्टिट्यूशन के आधार पर है और इसके हिसाब से वहां पर दो हाउसेज होते हैं। जिस तरह से हमारे देश के अंदर lower house, upper house, Lok Sabha, Rajya Sabha, same उसी प्रकार से वहां पर भी बाई कैमरल सिस्टम है। तो वहां पर जो अपर हाउस है उसको कहा जाता है नेशनल असेंबली, जैसे हमारे यहां राज्यसभा है, और जो लोअर हाउस है हमारे यहां कहा जाता है लोकसभा, उसको वहां पर कहा जाता है house of representatives. And I am sure आप सबको पता होगा कि अगर आपकी बहुमत है लोअर हाउस के अंदर, डजंट मैटर अपर हाउस में कितनी स्ट्रेंथ है, लेकिन अगर लोअर हाउस में है तो आप सरकार बना सकते हो।
और लोअर हाउस के अंदर जो लास्ट इलेक्शन हुआ था, आप देख सकते हैं राइट साइड में दिसंबर 2017, और ये जो सरकार बनी थी इसको बनाया गया था फिफ्थ ऑफ मार्च 2018। तो अब से लेकर ये सरकार चल रही थी, अब यहां पर जाकर सरकार जो है वो गिर गई है। जो लोअर हाउस है उसके अंदर जैसे हमारे देश के अंदर आपने देखा होगा first past the post system जो है सेम उसी प्रकार से वहां पर भी होता है, लेकिन कुछ सीट्स के ऊपर प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेटिव से भी लोग चुने जाते हैं। जो वहां की अपर हाउस है नेशनल असेंबली, वहां पर जैसे हमारे यहां राज्यसभा है जिस तरह से इलेक्शंस होता है कुछ वैसा ही आपको वहां पर देखने को मिलेगा। तो ये अपर हाउस है जहां पर 59 सीट्स हैं और वहां पर बहुमत जो इस समय पार्टी है नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी उन्हीं की है। जो लोअर हाउस है मैंने आपको पहले ही बता दिया, यहां पर स्ट्रेंथ एक्चुअल में देखोगे आप तो 271 हो गई थी, जिसमें यहां पर मेजॉरिटी बना हुआ था नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी की, एनसीपी की, जो कि अब यहां पर कुछ मतभेद हो गया उसके बीच में, मैं आपको आगे बताऊंगा, ये भी चीजें आपको समझ में आ जाएंगी। लेकिन 2015 से जब से ये नया कॉन्स्टिट्यूशन बनकर आया है, पहली बार यहां पर किसी सरकार को अनसक्सेसफुली कॉन्फिडेंस मिला है, मतलब कि वो अपने बहुमत को सिद्ध नहीं कर पाई है। और यहां पर टोटल 38 मंथ्स का, मतलब 3 साल का जो पूरा कार्यकाल है वो kp sharma oli का यहां पर खत्म होता है। लेकिन नेक्स्ट आपके मन में सवाल आना चाहिए कि आखिरकार क्या कारण रहे हैं जिसकी वजह से उन्होंने लूज कर दिया। तो इसके लिए यहां पर आपको पूरा सिस्टम समझना होगा वहां पर चल क्या रहा है। वहां पर जो पार्टी है जो पावर में है, kp sharma oli जिस पार्टी से बिलोंग कर रहे हैं उस पार्टी का नाम आप देखोगे तो यह है नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी। ऑल्दो 2018 में जो इलेक्शन हुआ था, 2017-18 में जो लास्ट इलेक्शन हुआ था, उसके पहले यह पार्टी नहीं थी नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी, लेकिन यहां पर दो पार्टी थी जिन्होंने आपस में अपने आप को मर्ज कर लिया। नीचे आप यहां पर देखो सीपीएन मॉइस्ट सेंटर, ठीक है, ये जो पार्टी है इसको लीड किया जाता है पुष्प कमल दहल, जिनको आप प्रचंडा के नाम से भी जानते होंगे। तो इनकी ये वाली पार्टी थी और उसके नीचे ये वाली जो पार्टी है सीपीएन यूनिफाइड मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट, ये पार्टी लीड किया जाता है केपी ओली जो इस समय prime minister हैं। तो दोनों ने यहां पर डिसाइड किया था इलेक्शन के पहले कि वो आपस में मर्ज कर लेंगे और ये मर्ज करने के बाद पार्टी बन गई नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी। लेकिन दोनों के बीच में ये जो पुष्प कमल दहल है और जो केपी ओली है, दोनों के बीच में लगातार कई सारे मतभेद देखने को मिल रहे थे। और फाइनली लास्ट मंथ यहां पर जो मॉइस्ट सेंटर है, ये जो पुष्प कमल दहल हैं, उनकी जो पार्टी है उन्होंने विड्रॉ कर लिया। उन्होंने कहा कि हम यहां पर केपी ओली को सपोर्ट नहीं करेंगे, जिसकी वजह से ये जो पूरी पार्टी है नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी वो माइनॉरिटी में आ गई, मतलब कि उसके पास बहुमत नहीं था। और आज जब यहां पर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हुआ तो वो लूज कर गए। और आज आप देख सकते हो यहां पर जो केपी ओली हैं उनका संसद के अंदर बयान आया, there is no reason why parliament member should not vote. तो बेसिकली एक तरह से वो कॉन्फिडेंस दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि देखिए यहां पर आप सबको वोट करना चाहिए मेरे फेवर में, मैंने अच्छा काम किया है तो प्लीज आप मुझे वोट करिए, लेकिन उनको वोट नहीं मिला है।
इसका एक बहुत बड़ा कारण कई सारे क्रिटिसिज्म लगातार उनके ऊपर आ रहे थे। एक सबसे बड़ा कारण है वो है आपका कोरोना वायरस पेंडेमिक को जिस तरह से उनके द्वारा हैंडल किया गया है। रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन किया था कि चल क्या रहा है nepal के अंदर, और जिस तरह के हालात भारत के अंदर आपको देखने को मिल रहे हैं कुछ वैसा ही सीन आपको यहां पर nepal के अंदर भी देखने को मिलेगा। और इसी की वजह से पिछले मंथ वहां पर लॉकडाउन लगा दिया गया था और बोला जा रहा है कि इस साल भी यहां पर अभी सॉरी इस महीने भी यहां पर जो लॉकडाउन है वो शायद कंटिन्यू रहेगा। इसके अलावा जो ऑपोजिशन है उनके द्वारा ब्लेम किया गया है कि बहुत सारे करप्शन स्कैंडल के केसेस सामने आए हैं, जिसकी वजह से जो वैक्सीन भारत से जल्दी आ सकता था वो यहां पर kp sharma oli मंगाने में विफल रहे हैं, जिसकी वजह से यहां पर इतने सारे कोरोना के केसेस देखने को मिल रहा है। तो इस तरह के कई सारे कारण हैं, लगातार उनके ऊपर इल्जाम लगता रहा है। लेकिन एक सबसे मेन कारण मैं आपको बताता हूं। देखिए मैंने आपको क्या बताया कि ये जो दोनों पार्टी है, ये जो आपके पुष्प कमल दहल हैं सीपीएन मॉइस्ट सेंटर के और kp sharma oli, दोनों आपस में यहां पर गठबंधन किए हुए थे। तो जब दोनों लोग आपस में एक साथ आए थे, दोनों के बीच में एग्रीमेंट हुआ था कि वो लोग इक्वल पावर शेयर करेंगे, मतलब आधा जो टर्म है वो यहां पर पुष्प कमल दहल के द्वारा भी देखा जाएगा और जो आधा टर्म है केपी ओली, तो केपी ओली का आधा टर्म हो गया था, वो यहां पर prime minister का पद छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे, वो यहां पर पुष्प कमल दहल को देने के लिए तैयार नहीं थे। ये एक सबसे बड़ा कारण आप कह सकते हो जिसकी वजह से जो पुष्प कमल दहल है उन्होंने अपना जो सपोर्ट है वो विड्रॉ कर लिया। और इसी बीच क्या हो रहा था, पिछले साल की भी मैं आपको कुछ घटना बताता हूं। जो पुष्प कमल दहल है, ऐसा रिपोर्ट में सामने आ रहा था कि वो कोशिश कर रहे हैं कि नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर यहां पर सपोर्ट जुटाया जाए ताकि वो यहां पर prime minister बन जाए। इसी को देखते हुए केपी ओली ने क्या किया, पिछले साल दिसंबर के महीने में जो लोअर हाउस है उसको डिसॉल्व कर दिया। जी हां, जो लोअर हाउस है उसको डिसॉल्व कर दिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट यहां पर बीच में आ जाता है nepal का और उसने कहा कि नहीं, आप इसको डिसॉल्व नहीं कर सकते और जो आपने घोषणा कर दी है नए इलेक्शन कंडक्ट कराने की, ये नया इलेक्शन भी नहीं होगा। ऑल्दो मैं बता दूं, आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं मई 10 को, तो जो नया इलेक्शन है ना वो आपका मई 10 को ही होना था। और अब आप कोइंसिडेंस देखिए कि आज ही यहां पर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हुआ है, क्योंकि अगर ये डिसॉल्व हो जाता तब तो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की जरूरत ही नहीं पड़ती, नया इलेक्शन कंडक्ट किया जाता। लेकिन क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर parliament को डिसॉल्व नहीं होने दिया, इसकी वजह से यहां पर केपी ओली को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दिखाना पड़ा parliament के अंदर, लेकिन वो अब नहीं दिखा पाए हैं। आगे यहां पर क्या होगा, देखिए अभी के लिए ओली जो है वो प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी को अपना रेजिग्नेशन देंगे और जो प्रेसिडेंट हैं वो यहां पर parliament को बोलेंगी कि अगर कोई दूसरी पार्टी सरकार बनाना चाहता है तो वो बना सकता है। तो जो अब, अब ओपोजिशन की पार्टी है, पुष्प कमल दहल हो गए और भी कई सारे लीडर्स हैं, वो हो सकता है कि एक साथ आएंगे और यहां पर नई सरकार बनाएंगे। लेट्स सी कि क्या होता है, बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपके मन में जितनी भी क्लैरिटी है वो सब कुछ आ गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लाया हूं। I am sure कि आप सबने पोलो वाले, पोलो जो गेम है उसके बारे में सुना होगा। पोलो गेम किस पर खेला जाता है? ये खेला जाता है घोड़ों पर, हॉर्सेस के ऊपर। लेकिन क्या आप मुझे बता सकते हो कि nepal के अंदर जो पोलो है वो कौन से एनिमल के ऊपर खेला जाता है? काफी इंटरेस्टिंग है, इसका जो राइट आंसर है ये आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप प्रोफाइल पिक्चर में जाकर क्लिक करके प्ले कर सकते हैं। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.